सब्सक्राइब दोस्तों आपका आज के इस नए वीडियो में और आज का यह वीडियो काफी आपके लिए helpful होने वाला है और काफी important होने वाला है क्योंकि 4th of December को जो UK Government ने announcement किया था उसके करण काफी सारे लोग stress में आ चुके थे क्योंकि बहुत सारे changes UK Government ने सोचा था कि अप skilled workers बहुत stress में आ गया थे और उसी stress को दूर करने के लिए मैं आज का यह वीडियो लेके आया हूँ क्योंकि UK Government ने फिर से कुछ जो changes उन्होंने पिछले दिनों मेरे announce कि थे उसके बारे में कुछ और ज्यादा clarification दिया क्योंकि जो 4th of December को उन्होंने निरने लिया था उसमें क काफी सारे चीजे वेग थी clear नहीं थी तो उसके कारण काफी सारे doubts लोग के मनों में थे legal immigration कम करने के लिए UK Government पाच points बनाया थे जिससे वो legal immigration कम करें अगर आपको वो 5 points जानना है तो उस वीडियो की link मैं इसे description में देदूँगा आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं औ और वो 5 points समझ सकते हैं तो उस points को हम repeat नहीं करेंगे लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 5 चीजे बताने वाला हूँ 5 good news देने वाला हूँ जो UK Government ने अभी clarification में बताया है तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आया है तो अब बता दो कि मेरा नाम है Madhu और मैं आर से से रिलेटेड और UK से रिलेटेड इस चैनल पर वीडियो बनाता हो अधर आप इन topics में इंट्रेस्टेड है तो आप definitely इस चैनल को subscribe कर सकते हैं और इस वीडियो को भी like कर सकते हैं सबसे पहली good news जो है वो students के लिए है क्योंकि students के लिए इन्होंने एक new entrance rule confirm किया है new entrance rule म आपको बता होगा कि जो skilled worker visa पर UK में काम करना चाहते हैं उनके लिए minimum salary threshold जो था 38,700 और रखा था लेकिन new entrance में क्या होगा जो भी नए graduates होते हैं जो भी अपना graduation post graduation complete करते हैं उनके लिए जो 38,000 का salary threshold था उसे हटा देने वाले हैं उसको new entrance के लिए जो भी freshly graduates और post graduates लोग होंग 30% discount देकर ये लोग वो जो 38,000 की salary threshold था उसे कम करके 27,090 pounds करने वाले हैं तो ये काफी अच्छी चीज है अगर आपका graduation complete हो जाता है और आपको skilled worker job मिलता है तो आपको जरूरी नहीं है कि आपको 38,000 पे ही नोकरी मिलना चाहिए आपको 27,000 की भी salary वाली नोकरी मिलती है तो आ मतलब उन dependents के लिए जो पहले carer visa पे आये हैं और healthcare visa पे आये हैं और अलग-अलग visas पे आये हैं अगर आपको अभी भी doubt है nurses के visas पे क्या होने वाला है उसके लिए भी मैंने detailने video बनाया है उस video को आप देखिए आपको पता चल जाएंगा कि NHS में जो nurses काम करते हैं उनके उनके लिए क्या होने वाला है कि जो भी लोग अपना visa renew करने वाले है उन लोग के लिए जो salary threshold उन्होंने रखा है 38,700 का वो salary threshold उनके लिए लागू नहीं रहेगा ऐसा UK के जो minister है उन्होंने confirm किया कि वो salary threshold है उन लोग के लिए लागू होगा जो आने वाले दिनों में आना जो already UK में है और अपना visa extend करेंगे उनके लिए यह rule लागू नहीं होगा यह rule सिर्फ उन लोग के लिए लागू होगा जो spring 2024 से visa के लिए apply करने वाले है और जो लोगों का पासल UK में complete होने वाला है जो कि पहले से UK में है उनके लिए वही ILR के rule लागू होगे जो पहले ILR के rule थे उनके लिए भी ILR के rule में जो कि PR जिसे हम अपने other language में कहते है वो rule नए rule उसके लिए लागू नहीं होगे तो आपको डरने की जरुवत नहीं है अगर आप पहले से UK में रहते है तो आपके जो dependence है अगर आप चाहें केरर विजा पे भी आये हो तो भी आपके dependent के उपर कोई problem नहीं होने वाला है तो आपको डरने की जरुवत नहीं है आपके dependent आपके साथ ही रहेंगी क्योंकि इनोंने कहा है कि हमें आपके families को disturb नहीं करना है जो कि already settle हो रहा है और तीसरी जो good news है वो है spouse visa के लिए और family visa के लिए जैसे कि आपको मैंने जो five points system है उसमें बताया है कि family visa पे जो लोग अपने spouse को या अपने family को UK में लाना चाहते है उन लोगों को 38,700 salary दिखाना होगा लेकिन आपको सबसे पहले तो यह बता दो कि family visa spouse visa का मतलब होता है जिन लोग पास permanent residency UK में है या तो citizenship UK में है वो लोग जब अपने partner को UK में लाना चाहते तो उसे family visa या spouse visa कहते है यहाँ visa dependent visa से बिलकुल अलग है तो यह dependent visa का और family visa का कोई लेना देना नहीं है तो कोई ILR वाला बंदा या कोई citizen अपने family को UK में लेके आना चाहता है तो उनको 38,700 का जो salary threshold रखा था उसमें यह लोग changes लाने वाले है क्योंकि अगर ऐसा होता है तो काफी सारे लोग जिनके wife जिनके husband foreign countries में है उन्हें वो UK में नहीं ले आ पाएंगी इसके करण काफी सारे लोग चिंता में थे तो इस चिंता को दूर करने के लिए उन्होंने कहा है कि इसके उपर भी हम काफी सारे changes लेके आने वाले है और आने वाले दिनों में आपको clearly पता चलेगा कि क्या points based system में भी आपको वो news मिली होंगी कि only CQC regulated care homes can sponsor your visa तो जो CQC regulated care homes है वही आपको अभी visa दे पाएंगे जो CQC regulated नहीं है वो बिलकुल ही आपको sponsor later नहीं दे पाएंगे यहां अच्छी news इसलिए है क्योंकि काफी सारे लोग इंडिया में और अलग-अलग countries में scammed हुए है इस visa के कारण क्योंकि वो लोग जब यहां UK में आ जाते हैं उनके पास काम करने के लिए नहीं होता है लेकिन जैसा ही यह regulated CQC regulated care homes ही आपको नौकरे देंगे तो आपके पास जब आप UK में आते हैं तो आपके पास definitely काम रहेगा तो बहुत अच्छा यहोंने पहल उठाया है कि स लिए कि कौन से care homes CQC regulated है और उनके पास अगर vacancies है तो आप directly उनके साथ apply कर सकते हैं और आप directly free में जॉब लेकर UK में as a carer आ सकते हैं और number 5 का जो point है और good news है वो यह है कि अभी 31st January 2024 से जो लोग visit visa पे आने वाले हैं वो लोग सिर्फ visit करने ही UK नहीं बलकि काम करने के लिए UK आ सकते हैं या काफी अच्छी न्यूज है उन लोगों के लिए जो visit visa पे आना चाहते हैं लेकिन काम भी करना चाहते हैं लेकिन visa restrictions के कारण वो लोग काम नहीं कर सकते हैं तो अब ही आप लोग अगर visit visa पे UK में आते हैं तो आप काम कर पाऊंगे और लेकिन उसमें एक clause यह है कि आप अपने visa को switch नहीं कर पाऊंगे जैसे कि आप अगर visit visa पे आया है तो आप अपने visa को skilled worker visa में switch नहीं कर पाऊंगे आपको वापस जाके अगर आपको job मिलती है तो वापस जाईए और फिर आपका visa switch हो जाएंगा और फिर आप आप आईए तो यह काफी अच्छी good news ह आपको अगर इस visa के बारे में detail में जानना है tourist visa, visit visa पे आप कैसे काम कर सकते है उसके बारे में आपको detail में जानना है तो आप मुझे नीचे comment box में comment करकर बताइए मैं definitely उसके उपर detail में video बनाने की कोशिश करूँगा तो आज के इस video में मैं आपको यह 5 good news देना चाहता था क क्योंकि आपने से काफी सारे लोग stress में आ चुके थे कि हम आने वाले दिनों में यह changes आने करन कैसे अपने आपको UK में settle कर पाएंगे तो आशे करता हो कि आज के वीडियो से आपको काफी motivation मिला होगा, काफी hope मिली होगी, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइ से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए, थाइंक यू गाइस वर वाचिं इस वीडियो, गद ब्लस यू